जय मसीह। प्रसिद्ध Christian thinker, writer, philosopher C S Lewis कहते हैं, मैं मसीहत पर वैसे ही विश्वास करता हूं जैसे मैं मानता हूं कि सूरज उगा है। इसीलिए नहीं कि मैं उसे देख सकता हूं, इसीलिए कि मैं उसी के द्वारा सब कुछ देख सकता हूं। मैं आपको इस वीडियो में पांच ऐसे कारणें बताऊंगा जिससे कि मैं प्रभु यीशु मसीह पर पूरा हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस के साथ मैं विश्वास करता हूं। ये जो कारणें हैं ये सिर्फ पांच कारणें नहीं, ऐसे अगिनत कारणें हैं, लेकिन पांच कारणें आपके साथ में शेयर करना चाहता हूं, क्योंकि हमारा विश्वास जो है कोई अंधा धुंधा विश्वास करने वाले विश्वास नहीं है। ये हमारा विश्वास है रीजनेबल है, यानी कि हमारे विश्वास को आप तर्क कर सकते हैं। तो सबसे पहला कारण है कि यीशु मसीह का रिजरेक्शन, यानी कि प्रभु यीशु मसीह के मरों में से जी उठा वाला। देखिए, प्रभु यीशु मसीह का मरों में से जी उठना कोई ये मनगढ़ंत कहानी नहीं है, ये कोई षड्यंत्र नहीं है। आई विटनेसेस का अकाउंट है हमारे पास में। वचन कहता है पांच सौ से ज्यादा लोगों ने उन्हें देखा, डिसाइपल्स ने उन्हें छुआ, उनसे बातें की, उनके साथ में खाया बैठा। तो इस बात का गवाही के लिए ही वो जान तक दिए, यानी कि वो शहीद हो गए। कोई झूठ के लिए जान नहीं देता। आज हमारे पास में आई विटनेसेस का अकाउंट है, हिस्टोरिकल एविडेंसेस इतने सारे हैं कि वो प्रभु यीशु मसीह मरों में से जी उठे। आपको आप टेस्ट कर सकते हैं, एविडेंसेस को आप स्टडी कर सकते हैं। इसीलिए आज सेपरेट स्टडीज होते हैं रिजरेक्शन के ऊपर में, स्कॉलर्स हैं। तो ऐसे ही एक स्कॉलर को मैं रिकमेंड करना चाहता हूं, डॉक्टर गैरी हबरमस, जिन्होंने इतने सारे रिजरेक्शन के ऊपर में किताबें लिखे, आर्टिकल छापे। आप ऑनलाइन जाके पढ़िए, किताबें खरीद के पढ़िए। सो इट इज रियल और moreover New Testament is a eye witnesses account. तो इसीलिए जो एंशिएंट हिस्ट्री की जब बात करोगे तो रिजरेक्शन का जो एविडेंसेस है इट इज सो ओवरवेलमिंग। इतना एविडेंसेस कोई दूसरे एंशिएंट हिस्टोरिकल फिगर के लिए नहीं है जितना कि रिजरेक्शन प्रभु यीशु मसीह के मरों में से जी उठने पर है। तो जैसे अपोस्टल पॉल ने कहा कि यदि प्रभु यीशु मसीह मरों में से जी नहीं उठे थे तो हमारा प्रचार करना बेकार है, हमारा विश्वास बेकार है, सब व्यर्थ है। लेकिन वो बाद में क्या कहते हैं कि वो मरों में से जी उठे हैं, इसीलिए हम इतने बोल्डली उनका प्रचार करते हैं निडर होके, because he died and rose again. This was the testimony. वो ही जो है जो अर्ली चर्च सबसे बड़ा स्टैंड था कि प्रभु यीशु मसीह मरों में से जी उठे। क्यों पता है आपको? क्योंकि यही चीज जो है यीशु मसीह के सारे वायदे, सारे टीचिंग्स को वैलिडेट करता है। उनका जो भी प्रॉमिस है वो सत्य होता है, उन्होंने जो भी कहा सब सच है, इससे वैलिडेट होता है। तो नंबर टू है the trustworthiness and reliability of the Bible.
बाइबल को आप कैसे देखते हैं? It's a historical document. जी हाँ, ये जो है एक ऐतिहासिक पुस्तक है। इसमें जो कुछ भी लिखा गया है, चाहे वो घटना के बारे में हो, चाहे वो किसी व्यक्ति के बारे में हो, आप हिस्टोरिकली उसे वेरीफाई कर सकते हैं। और जो न्यू टेस्टामेंट है उसका आज हमारे पास में 5800 के करीब मैन्युस्क्रिप्ट है, यानी कि हाथों से कॉपी किया वाला मैन्युस्क्रिप्ट है। और जब आप उसको स्टडी करते हैं, जब स्कॉलर्स उसको टेक्सचुअल क्रिटिसिज्म के द्वारा कंपेयर करके देखते हैं, इट इज 99.9 एक दूसरे से क्या होता है, मिलता है, यानी कि सिमिलर है, कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है। थोड़ा बहुत जो 1% जो डिसिमिलरिटी है वो है स्पेलिंग, मैसेज, कंटेंट, थीम में कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं। इतने सारे जो मैन्युस्क्रिप्ट आज हमारे पास में, सो इट इज वेरीफाइबल। जो आज हमारे पास में जो वचन है वो एक्यूरेटली ट्रांसलेट होके आया है। चाहे कोई भी भाषा में आप पढ़ते हो उसको आप 100% कॉन्फिडेंस के साथ में आप उससे विश्वास कर सकते हो, उसका टीचिंग, उसका प्रिंसिपल्स अपने जीवन में उतार सकते हो। Do you know why? Because it is the word of God, the ultimate, the final revelation of God. जीवन का सारे बड़े से बड़े सवाल, आप कौन हैं, आप इस पृथ्वी में आपका जीवन का मकसद क्या है, आपको कैसे जीना है और आप अंत में कहाँ जाओगे, जीवन के जो बड़े बड़े रहस्य है, बड़े बड़े सवाल है, उसका जवाब आपको वचन में मिलेगा। और नंबर 3, मसीहत जो है टॉप डाउन अप्रोच है, यानी कि it is God's approach to man. बचाने के लिए प्रभु ने इंसान को खोजा है। वचन में हम देखते हैं, it is God who seeks man, it is God who came down and incarnated in the flesh. प्रभु यीशु मसीह मानव रूप धारण करके आए, क्योंकि हम अपने आप को नहीं बचा सकते हैं। वी ऑल आर हेल्पलेस, हम अपने आप को बचा नहीं सकते। सल्वेशन क्या है कि हमें प्रभु उद्धार करने आए। आप डूब रहे हैं, आप अपने आप को नहीं बचा सकते हैं, कोई आना पड़ेगा आपको रेस्क्यू करने के लिए। उसी प्रकार से प्रभु आए। जब वचन में पढ़ते हैं, परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना इकलौता बेटे को दे दिया। परमेश्वर आते हैं, वचन में आप जब पढ़ते हो, परमेश्वर आते हैं बचाने के लिए। इसलिए वचन कहता है जब हम पाप में थे तभी प्रभु का प्रेम हमारे लिए प्रकट हुआ और वो हमारी जगह पर बलिदान हुए। प्रभु यीशु मसीह आए और वचन कहता है वो हमारे पापों के लिए बलिदान हुए, हमारे पापों का सजा को लेके बलिदान हुए। इसलिए वचन कहता है जो कोई भी उसको विश्वास करेगा, उनका व्यक्तित्व और उनका जो कलवरी क्रॉस में जो मरना, उस पर विश्वास करके उनको जो अपना व्यक्तिगत उद्धारकर्ता मालिक प्रभु के रूप में स्वीकार करेगा और उनको अपना जीवन को दे देगा, they will go to heaven. लेकिन बाकी धर्मों में क्या है? It is always man's effort to reach to God. इंसान कोशिश करता है प्रभु के पास में पहुंचने के लिए। हमारा काम परफेक्ट नहीं है। ऑफ कोर्स हमारा जो विश्वास है वो काम प्रोड्यूस करता है, लेकिन वो काम जो है कभी भी हमें उस योग्य नहीं बनाएगा कि हम स्वर्ग को जाएंगे। और 4 नंबर में है पर्सनल एक्सपीरियंस। जी हाँ, जो कोई भी प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करता है, अपना व्यक्तिगत उद्धारकर्ता मालिक प्रभु के रूप में स्वीकार करता है, उसका जीवन ट्रांसफॉर्म होता है, उसका लाइफ का डायरेक्शन बदलता है। इसलिए वचन कहता है जो कोई भी प्रभु यीशु मसीह में है वो नया सृष्टि है। अगर कोई अपना जीवन को रीडिफाइन करना चाहता है तो प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करे। He will transform the person, he will transform his heart, the inner man, he will transform him through his love and grace. और अपने व्यक्तिगत अनुभव से भी मैं बता सकता हूं कि प्रभु यीशु मसीह आज भी जीवित है। परमेश्वर का वचन सच्चाई है। दिन प्रतिदिन आप अनुभव करते हैं परमेश्वर के अनुग्रह, परमेश्वर के सामर्थ, परमेश्वर के ताकत। आपके जीवन के लो से लो पॉइंट में भी परमेश्वर का ग्रेस को आप अनुभव करते हैं, उसका ताकत को आप अनुभव करते हैं, परमेश्वर के अच्छाई को आप अनुभव करते हैं दिन प्रतिदिन, जब आप प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण कर लेने के बाद में। सो पर्सनल एक्सपीरियंस, ऐसे ढेरों सारे टेस्टिमनी गवाही आपको मिल जाएंगे प्रभु यीशु मसीह को पाने के बाद में किस प्रकार से एक आदमी बदलता है, उसका पूरा जीवन का दिशा किस प्रकार से बदलता है, आप ऐसे ढेरों गवाही पढ़ सकते हैं। और पांच नंबर का जो कारण है लव अमोंग बिलीवर्स। जी हाँ, मसीही परिवार जो है वो प्यार करने वाला परिवार है। आप इसमें ऐसे लोगों को देखेंगे जो, जो आपका नहीं है, आपका कोई ब्लड रिलेटिव नहीं है, आपका कोई नहीं लगता, लेकिन भी ऐसे लोग होते हैं जो आपको अपने भाई बंधु, अपने निजी के जैसे प्रेम करते हैं, क्योंकि वचन आज्ञा दिया है कि हम आपस में प्रेम रखें और उस-, वही प्रेम जो है बताता है कि हम मसीही हैं। मसीहियों का प्रेम जो है इतना गहरा है कि वो अपना सारा कंफर्ट छोड़ के अमेरिका जैसा कम देश से साउथ अफ्रीका जैसे दूर दराज गांव इलाका में जाके प्रभु का सेवा करता है और लोगों को उठाता है, लोगों की सेवा करता है, प्रभु के प्रेम से उन्हें बचाते हैं। इंडिया जैसे देश में भी बहुत सारे ऐसे मिशनरी आए, इवन जान तक देते हुए हमें दिखाई देते हैं। और चर्च के अंदर तो क्या ही बोलिए, आपको प्रेम ही प्रेम दिखाई देता है। मैं ये नहीं कहता हूं कि मसीह परिवार जो है परफेक्ट होते हैं, लेकिन प्रेम आपको it is so evident, it is so busy. मैं अपने आप से भी आपको बताना चाहूंगा कि मुझे प्रेम करने वाले इतने सारे लोग हैं। मैं किसी का भाई नहीं, लेकिन वो भाई के जैसा प्रेम करता है, और किसी का मतलब भैया नहीं है, भैया का जैसा प्रेम करने वाला, बेटा का जैसा प्रेम करने वाला, इतने सारे लोग हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। उनके एटीट्यूड में वो प्रेम दिखाई देता है, उनके शब्दों में वो प्रेम दिखाई देता है, लेकिन बाहर में हम लोगों को ऐसा प्रेम नहीं मिलता। लेकिन मसीह परिवार में प्रेम ढेर वो है। आपको कितना प्रेम चाहिए, आप चर्च जाइए, आप लोगों को मिलिए, आपको पता चलेगा कि that really those who are really born again, जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह को पाया, जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह को अपना जीवन को दिया, वो एक दूसरे से प्रेम करते हैं। तो ये सारे वजहें हैं जिसके कारण मैं इतना कॉन्फिडेंट हूँ कि प्रभु यीशु मसीह ही प्रभु है, इसीलिए मैं मसीही हूँ। और बहुत सारे ऐसे रीजन है मैं बता सकता हूँ, लेकिन वीडियो लंबा हो जाएगा।
तो ये पांच कारण जो स्ट्रांगली कन्विक्ट करता है कि that Christ is the Lord and that's why I am his follower, इसीलिए मैं एक मसीही हूँ। यदि आप इस संदेश से आशीषित हुए तो प्लीज़ लाइक करें, और यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और ये वीडियो को औरों तक भी पहुंचाएं। और आपके कौन-कौन से कारण हैं आप कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद करता हूं इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए। God bless you.